Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ R.T. टेली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्या में आप जानेंगे टेली प्राइम में कमपनी सिलेक्ट करना, उसे चेंज करना, और कमपनी को डिलीट करना इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको बताया था कि नई कमपनी कैसे बनाते हैं साथ ही टेली स्टार्ट करना, कमपनी को बंद करना, टेली बंद करना और अन्य कुछ महतुपून बातों के बारे में भी बताया था आगे बढ़ने से पहले आपको याद दिला दें कि सिर्फ वीडियो देखने से लाब नहीं होगा यदि आपको इस वीडियो का सही लाब उठाना है तो जैसा आपको वीडियो में समझाया गया है ठीक उसी तरह दो-तीन बार प्रैक्टिस जरूर करें चली अब शुरू करते हैं आज का अध्याय यहां हमने टैली स्टार्ट कर लिया है टैली स्टार्ट होते ही बाइ डिफॉल्ट हमें कमपनी खुली हुई दिखाई पढ़ रही है यह वो कमपनी है जो हमने टैली में सबसे पहले बनाई थी आगे बढ़ने के पहले Company पर माउस से क्लिक करके कुछ Options और उनके Shortcuts के बारे में समझ लेते हैं Create से आशय है Company Creation से इसकी सायता से Tally में नई Companies बनाई जाती हैं और इस Option का उपयोग हम पिछली वीडियो में आपको बता चुके हैं Alter से तातपर्य है Company Alteration से इसकी सायता से Tally में हमने जो Companies बना रखी है उन्हें बनाते समय हमने जो Details दी थी उसमें अगर कोई Changes करना हो या कुछ नया जोड़ना हो या हटाना हो तो वो इस Option की सायता से कर सकते हैं Change से आशय है Change Companies जब Tally में एक से ज्यादा Companies ओपन होती है तो हम जिस Company में काम कर रहे होते हैं यदि उसकी बजाए किसी दूसरी Company में काम करना हो तो इस Option का उपयोग करते हैं इसकी Shortcut की है F3 Select से तातपर्य है Select Company से और इसका उपयोग Tally में बनी हुई किसी भी Company को उपन करने के लिए किया जा सकता है और इसकी Shortcut की है Alter और F3 Shut का आशा है Shut Company से यानि Close Company से जैसा कि इसके नाम से ही सपश्ट है इसका उपयोग हम किसी Company को बंद करने के लिए करते हैं और इसकी Shortcut की है Ctrl और F3 इसका उपयोग हम पिछली वीडियो में आपको बता चुके हैं Escape की से वापस Gateway of Tally पर चलते हैं यहाँ पर हम आपको एक खास बात बता दें कि जब भी आप Alter प्रेस करते हैं तो उससे संबंधित जितने भी Shortcut की हैं वो Right बटन बार में दिखाई परती हैं इसे तरह जब आप Ctrl प्रेस करते हैं तो उससे संबंधित Shortcut की दिखाई परती हैं इसका फायदा यह है कि यदि आप Shortcut कीज भूल गए हों तो इस तरह से उन्हें आसानी से देख सकते हैं इन्हें देखनी का एक तरीका और है यहां दिखाई दे रहे arrow के निशान पर क्लिक करें और यदि आप चाहें तो इन ऑप्शन्स पर माउस से क्लिक करके भी उनका उप्यों कर सकते हैं तो चलिए काम आरंब करते हैं, यहां एक कंपनी पहले से ही ओपन है, दूसरी कंपनी ओपन करने के लिए आल्टर और F3 कीज एक साथ प्रेस करें, देखिए, सिलेक कंपनी वाली स्क्रीन आ रही है, हम अप यह डाउन एरो की से उस कंपनी के नाम पर जाएंगे जिसे ओपन कर करना है और एंटर प्रेस करेंगे, या सीधे उस कंपनी के नाम पर माउस से क्लिक करके एंटर प्रेस करेंगे, यह देखिए, हमारे द्वरा से लेक की गई कंपनी ओपन हो गई है, और वो बोल्ड अक्षरों में भी दिखाई दे रही है, आपको फिर से याद दिला दें, जब भी हम Tally में कोई काम करेंगे तो वो काम जो कमपनी बोल्ड अक्षरों में दिखाई दे रही है याने active है उसमें होगा। चलिए आप Change Company option को समझ लेते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं अभी जो Companies open है उसमें से जो Company active है उसके स्थान पर यदि आप कोई दूसरी Company active करना चाहते हैं तो माउस से उस Company पर क्लिक करें ऐसा करते ही Active Company चेंज हो जाएगी या फिर आप F3 की प्रेस करें ऐसा करते ही Change Company वाली विंडो आएगी लिस्ट ओफ Companies में से वो Company सेलेक्ट कर लें जिसमें आप काम करना चाहते हैं और Enterprise करें यहां हम आपको एक महतुपुन बात बता दें जब आप टैली में किसी Company में काम कर रहे हैं जैसे की अभी हम इस Company में हैं और हमने Day Book देखने के लिए के प्रेस किया Day Book के बारे में हम आपको आगे की वीडियो में समझाएंगे यह देखियें यहां पर Day Book ओपन हो गई है और यदि आप इस दौरान भी Select Company, Shut Company, Change Company आदी Options का उप्योग करना चाहें तो कर सकते हैं चलिए अब Alter Option को समझ लेते हैं उसके लिए पहले जरूरी है कि आप जिस Company को Alter करना चाहते हैं वो Open हो यानि यहां दिखाई पड़ रही हो और यदि Open ना हो तो उसे Select Company की सहायता से Open कर लें ध्यान रखें Alter Option सिर्फ Gateway of Tally की स्क्रीन पर ही काम करता है यदि आप Gateway of Tally पर हैं तो ठीक वरना Escape की प्रेस करते हुए Gateway of Tally पर आ जाएं यहां Company पर क्लिक करें और Down Arrow की से Alter पर जाकर Enter प्रेस करें यह देखिए Company Alteration विंडो आ गई है और वो सभी डिटिल्स दिखाई पड़ रही हैं जो हमने Company बनाते समय दी थी अब यहां से आप जो भी चिंजिस करना चाहते हैं या जो भी नया जोड़ना चाहते हैं या कुछ अटाना चाहते हैं वो कर सकते हैं हम यहां पर अपना पिन कोड बदल रहे हैं और यहां अपनी वेबसाइट का नाम डाल रहे हैं आगे हमें कोई चिंज नहीं करना है इसलिए इस विंडो को Accept करने के लिए Ctrl और A की इस को प्रेस करेंगे चलिए अब हम इस वीडियो का आखरी Option भी देख लेते हैं मान लीजे अब Tally में बनी किसी Company को स्थाई रूप से हटाना चाहते हैं यानि Delete करना चाहते हैं तो उसके लिए जरूरी है कि आप जिस Company को Delete करना चाहते हैं वो Open हो यानि यहां दिखाई पढ रही हो चलिए आगे बढ़ते हैं यदि आप Gateway of Tally पर हैं तो ठीक और यदि आप कहीं और हैं तो Gateway of Tally पर आकर पहले Company और फिर Alter पर जाना होगा Alter Company की स्क्रीन आ जाएगी List of Companies में से उस Company का नाम सेलेक करें जिसे आप Delete करना चाहते हैं और Enter Press करें Company Alteration स्क्रीन आ जाएगी अब यहाँ पर एक महतुपून बात समझ लें कि किसी भी Company को बहुत सोचने समझने के बाद ही Delete करें यदि आपने Company में कोई Legors बनाय हुए हैं या कोई Transaction Record किये हुए हैं तो एक बार Company Delete होने पर उस Company का पूरा Record चला जाएगा और फिर आप उसमें से कुछ भी Recover नहीं कर पाएंगे Company Delete करने के लिए Company Alteration विंडो पर Alter और D एक साथ प्रेस करें इस तरह की एक छोटी विंडो आएगी यदि आप Company Delete करना चाहते हैं तो Y या Enter Press करें ऐसा करते ही फिर एक विंडो आएगी जिसमें आपस वापस कंफर्म किया जा रहा है कि क्या आप Company Delete करना चाहते हैं यस के लिए Y प्रेस करें ऐसा करते ही Company हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगी हम सिर्फ समझने के लिए ये काम कर रहे थे वास्तव में हमें इस Company को डिलीट नहीं करना है तो हम No के लिए N प्रेस कर रहे हैं Escape की से वापस Gateway आफ टैली पर चलते हैं और जो भी Companies खुली हुई हैं उन्हें Control और F3 की साहता से बंद कर देते हैं और अब आखिर में टैली से बाहर आने के लिए याने Quit करने के लिए Control और Q कीस को एक साथ प्रेस करेंगे दोस्तो हर वीडियो में हम कुछ नई बातें विस्तार से बताते हैं और बाद में Short में उनका उप्योग करते हैं यदि आप चाहते हैं कि कुछ भी उप्योगी सीखने से आप वंचित ना रह जाएं तो क्रपया सभी वीडियो को क्रमानुसार ही देखें इस वीडियो में हमने आपको बताया कि किसी कंपनी को ओल्टर और डिलीट कैसे करते हैं और साथ ही बताया Select Company और Change Company के बारे में अगली वीडियो में हम आपको बतायेंगे कि टैली में लेजर बनाते समय सही ग्रुप का निर्ने Chart of Accounts की साहता से कैसी करी